हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Physical education से रिलेटेड कुछ most important top 20 question discuss करेंगे जो आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को समय से मिल सके। तो शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है, सार्जेंट जंप क्या मापता है, किस चीज को मेजर करता है, ये आपको बताना है। पैर की विस्फोटक शक्ति को मेजर करता है, कंधे की विस्फोटक शक्ति को मेजर करता है, फुर्तीलापन या फिर लचीलापन। चार ऑप्शन है, इसमें से एक उत्तर आपको अटेम्प्ट करना है कि कौन सा उत्तर यहाँ पे राइट होगा। यूपी Tgt में माइनस मार्किंग नहीं है, जबकि यूपी Lt grade में माइनस मार्किंग होगी वन बाई थर्ड की, उसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है। Jharkhand pti के स्टूडेंट और Rajasthan pti आप लोग तैयारी करते रहिएगा, जिससे जो भी वैकेंसी आपको मिले उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकें। क्वेश्चन नंबर वन है, राइट आंसर होगा पैर की विस्फोटक शक्ति। जितने भी स्टूडेंट्स ने ए ऑप्शन अटेम्प्ट किया है उन सभी का उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रैडी वॉलीबॉल परीक्षण के घटक हैं बॉलिंग और सर्विंग, सर्विंग, बॉलिंग या फिर एक डी ऑप्शन है बॉलिंग, सर्विंग और स्मैशिंग। तो उत्तर यहां पे देखिएगा तीन ऑप्शन में से ए, बी और सी में से आप लोग बताइएगा कौन सा आंसर सही होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोगों का सही होना चाहिए। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा ये देखना है आपको कि कौन सा उत्तर सही होता है। यूपी Tgt Lt grade दोनों के लिए आप लोग अगर ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। राइट आंसर हो जाएगा क्या, बॉलिंग यानी सी उत्तर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंद प्रश्नावली में प्रश्नों का संबंध होता है स्वतंत्र उत्तर से, सीमित उत्तर, वर्णनात्मक उत्तर या फिर छोटे उत्तर। बंद प्रश्नावली में पूछा गया प्रश्नों का संबंध जो होता है या किससे रिलेट करेगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज आपको प्रोवाइड की गई। राइट आंसर हो जाएगा डी उत्तर, छोटे उत्तर से संबंधित है, डी ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सोशियोग्राम द्वारा किसका पता, किसका मापन या दर्शाया जाता है?
ये बताइएगा, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा न्यू क्वेश्चन है यहाँ पे। बड़ी संख्या के कर्मचारियों का जो समूह होता है उनको, उनका नाता दर्शाया जाता है, या फिर सामाजिक समूह के सदस्यों का नाता दर्शाया जाता है, किसी संस्था का पढ़ाई का स्तर, या फिर शोधकर्ता द्वारा महसूस कठिनाई। ऑप्शन देखिएगा, एक बार क्वेश्चन को अच्छे से रीड करिएगा, उसी के बाद आंसर आप लोग अटेम्प्ट करिएगा, सही आंसर होगा। उत्तर आपका यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स ने बी ऑप्शन सामाजिक समूह के सदस्यों का, तो बी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉस वेवर परीक्षण मापता है, यह किस चीज को मेजर करता है? मोटर योग्यता को मेजर करता है, मोटर दक्षता को मेजर करता है, न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता या फिर शारीरिक दक्षता। 205 क्रॉस वेवर परीक्षण जो है यह मापता है, ये बताना है आपको। मोटर योग्यता, मोटर दक्षता, न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता या फिर शारीरिक दक्षता। नया बैच आप सभी का स्टार्ट कर दिया गया, जो भी स्टूडेंट्स वहां पे जुड़ना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, वहां पे पेमेंट करके जुड़ सकते हैं। पेमेंट आपको इसी नंबर पे करना होगा, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। जैसे ही आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। और अगर न्यू स्टूडेंट्स आप हैं तो आपको 10,000 प्लस क्वेश्चंस की पीडीएफ अवेलेबल की जाएगी। साथ में आपको जो daily mock test quiz group में प्रोवाइड किया जाता है वो मॉक टेस्ट क्विज आपको ग्रुप में मिलता रहेगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? 205 का आंसर नंबर यहाँ पे सी के साथ में रिलेट करेगा, न्यूनतम मांसपेशीय क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमस्ट्रिंग और पीठ की लोच के द्वारा मापी जाती है बैठना व पहुंचना परीक्षण, बास स्टिक परीक्षण, बूमरैंग परीक्षण या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइएगा। 206 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज में आंसर हो जाएगा बैठना व पहुंचना परीक्षण, ए उत्तर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान मापन के लिए परीक्षण मदों के अति सामान्य प्रकार हैं। पूर्ण करना है, विविध विकल्प है, सही गलत या फिर इनमें से सभी। उपरोक्त सभी होगा क्या? एक बार ऑप्शन को आप लोग फिर से रीड करिएगा। और जो भी स्टूडेंट्स तैयारी का सोच रहे हैं कि अभी वैकेंसीज नहीं आई है, कुछ दिनों के बाद वैकेंसी आएंगी तब तैयारी करेंगे, जिसको तैयारी करना है वो कंटिन्यूटी अवश्य बनाए रखे, क्योंकि एग्जाम पैटर्न आप लोग का पता है, गवर्नमेंट का यहाँ पे जो गवर्नमेंट बदलनी थी उसका भी चयन हो चुका है, इसलिए तैयारी करिएगा, वैकेंसी आपको मिलेगी। बस देरी हो सकती है लेकिन वैकेंसी आएगी। तो क्वेश्चन नंबर 207 का यहाँ पे जो उत्तर हो जाएगा, पूर्ण करना भी होगा, विविध विकल्प भी होगा, सही गलत भी, इनमें से सभी डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, डी उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 208 नंबर है, लॉक हार्ट मैकफिसन टेस्ट संबंधित है या किससे रिलेट करता है? बैडमिंटन से संबंधित है, हॉकी से संबंधित है, फुटबॉल या फिर इनमें से सभी से संबंधित है। बताइएगा 208 का आंसर क्या होगा। इसके पहले के वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by pankaj sir, आप Tgt और Lt grade दोनों से रिलेटेड वीडियोज वहां पर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में भी जो वीडियोस पिनअप है उनको भी देख सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स पुराने हैं, इसके पहले के ग्रुप्स में जुड़े हुए थे, Tgt या फिर Lt grade के बैच को ज्वाइन किए हुए थे, उनके लिए जो ऑफर चल रहा उस ऑफर के अकॉर्डिंग आपको वहां पे पे करना होगा। क्वेश्चन नंबर 208 का आंसर होगा क्या? इनमें से सभी यहां पे गलत हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, राइट आंसर के साथ में रिलेट करेगा बैडमिंटन, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हरबंस सिंह टेस्ट संबंधित है, हॉकी से संबंधित है, वॉलीबॉल से संबंधित है, बैडमिंटन से या फिर इनमें से कोई नहीं। अब बताएंगे आप लोग कि हरबंस सिंह टेस्ट जो है यह किससे रिलेट करेगा। और ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए पढ़ने के टाइम पर। और एक चीज विशेष ध्यान रखिएगा, जो भी टेस्ट आप सॉल्व करें उसको अच्छे से लगाएं और जो क्वेश्चंस आपको ना आते हो उनको एक दो बार रिवीजन अवश्य करें। तो 209 हॉकी से संबंधित है, ए ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे, 210 है, रसल लैंग टेस्ट संबंधित है, बैडमिंटन से रिलेट करता है, हॉकी से रिलेट करता है, वॉलीबॉल से या फिर इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं के साथ में रिलेट करेगा क्या? क्वेश्चन देखिएगा, रसल लैंग टेस्ट संबंधित है, ये बताना है आपको। ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन सही होगा। तो उत्तर 210 का होगा वॉलीबॉल, डी ऑप्शन इसका भी गलत हो जाएगा, सी उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 211, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षण कार्डियोवास्कुलर सहनशीलता का परीक्षण नहीं है? अब बताना है कि 211 में नहीं की बात की गई है, तो इसमें टोटल पल्स रेशियो परीक्षण नहीं है, फिलिप्स जेसीआर परीक्षण होगा, हार्वर्ड स्टेप परीक्षण या फिर रन वॉक परीक्षण। 211 का आंसर आप लोग बताइएगा। नहीं की बात की गई है, जो ऑप्शन यहां पर राइट आंसर के साथ में रिलेट करेगा। जिन भी स्टूडेंट्स ने ए सी डी ऑप्शन अटेम्प्ट किया वो सभी का गलत होगा। बी उत्तर इसका राइट आंसर होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा केस स्टडी में प्रयुक्त नहीं होता है? कौन सा इसमें से आपको बताना है जो केस स्टडी में प्रयुक्त नहीं होता है? अवलोकन प्रयुक्त नहीं होता है, माप साक्षात्कार या फिर व्यक्तित्व सूची इसमें प्रयुक्त नहीं होता है। 212 मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है, बी उत्तर सही होगा। जितने भी क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाते हैं आपके लेवल के क्वेश्चन है जो कि Lt grade, Tgt, KVS, NVS, D triple D triple S B से रिलेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 213 है, निम्नलिखित में से कौन सा मांसपेशियों की ताकत का परीक्षण नहीं है? अब बताइएगा, इसमें भी नहीं की बात की गई है। क्रॉस वेवर परीक्षण, रोजर परीक्षण, सी ऑप्शन है फिलिप्स जेसीआर परीक्षण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सी ऑप्शन इसका क्या होगा? क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा सी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करेंगे। नेक्स्ट है बॉडी मास इंडेक्स। बहुत आसान क्वेश्चन है, बीएमआई से रिलेट करता है, ए उत्तर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्जेंट परीक्षण का निर्माण किया गया था। इसका जो निर्माण किया गया था यह कब किया गया था? 1889 में किया गया था, 1777 में किया गया, 1876 या फिर डी ऑप्शन है 1880 में इसका निर्माण किया गया। तो सार्जेंट परीक्षण का जो निर्माण किया गया था ये होगा आपका 1880 में किया गया था, डी ऑप्शन सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर 216, एकल पक्षीय डायग्राम है, हिस्टोग्राम, क्यूबस, दोनों या फिर बार डायग्राम। 216 एकल पक्षीय डायग्राम आपको बताना है, यहाँ पे उत्तर कौन सा हो सकता है। राइट आंसर आप लोग देखिएगा कौन सा होगा। यहाँ पे क्यूबस से रिलेट करेगा या फिर बाय बाय डायग्राम से रिलेट करेगा। राइट आंसर है डी उत्तर। जितने भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे अटेम्प्ट किया है उन सभी का उत्तर सही हो जाएगा, सही आंसर के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है द्विपक्षीय डायग्राम है। जो द्विपक्षीय डायग्राम यह कौन सा होता है? पिक्टोग्राम्स होगा, क्यूबस होगा, हिस्टोग्राम होगा या फिर उपर्युक्त सभी।
द्विपक्षी डायग्राम। तो ये जो होगा आपका क्यूबस गलत हो जाएगा, यहाँ पे ए ऑप्शन पिक्टोग्राम से रिलेट कर जाएगा, ए उत्तर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 218, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें आपको बताना है कि कौन सा इसमें से कथन सही नहीं है। लोचकता गोनियोमीटर, वाइटल कैपेसिटी स्पायरोमीटर, शरीर संरचना स्किन फोल्ड कैलिपर या फिर ताकत गोनियोमीटर। अब बताइएगा 218 सही नहीं की बात की गई तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 219 है, इसमें भी सही नहीं की बात की गई है। आप लोग देखिएगा राइट आंसर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, चारों ऑप्शन पढ़िएगा, इससे आपके तीन और क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं। तो इसमें मानक चालक से रिलेट करता है, ये सही नहीं है, यही हो जाएगा आपके क्वेश्चन का उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज के इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, क्या परीक्षण तब युक्ति होता है जब वह उसका माप करता है जिसका माप प्रस्तावित किया है? दिया गया कथन सही है, दिया गया कथन सही नहीं है, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइएगा सही आंसर क्या होगा। दिया गया कथन सही है, ए उत्तर सही आंसर होगा। जो भी स्टूडेंट्स 20 क्वेश्चंस को सॉल्व किए अपनी स्कोरिंग अवश्य करेंगे कि 20 में से आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए विद माइनस मार्किंग, इसका विशेष ध्यान रखिएगा। आप Tgt की तैयारी कर रहे हैं वो भी बहुत अच्छी बात है, अगर Lt grade की तैयारी कर रहे हैं तो आपको माइनस मार्किंग वहां पे वन बाई थर्ड मिलना है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन को जारी रखिएगा। और जो भी स्टूडेंट पेड ग्रुप नया जो, जो शुरू हुआ है अभी 25 मार्च से, वहां पे ज्वाइन होना चाहते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं इसी नंबर पे, और पेमेंट भी इसी नंबर पे आप लोग कर सकते हैं, फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी अन्य के द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। जैसे आप स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। जैसे ही आपको ग्रुप से ऐड किया जाएगा और तुरंत आपके मोबाइल पे आपको पीडीएफ भी मिल जाएंगी। और ग्रुप में जो भी टेस्ट सभी स्टूडेंट्स को डेली प्रोवाइड किया जाता है वो टेस्ट भी आपको मिलता रहेगा। वो टेस्ट आपके रिवीजन को बहुत ही अच्छे से तैयारी करने में सहायक सिद्ध होगा अगर आप उसको अच्छे से डेली पढ़ते हैं। तो नए वीडियो मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, आने वाली वैकेंसी में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। बस ये ना रहने पाए कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से सिलेक्शन रुक गया। इतनी मेहनत अवश्य अभी से करिएगा जिससे एग्जाम के टाइम पे सिर्फ और सिर्फ आपका रिवीजन रहे, कोई माइंड में हेडेक ना रहे। तो ध्यान रखिएगा, मेहनत करना है, इस बार सिलेक्शन प्राप्त करना है।